Hi friends, very good morning to all of you guys. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि सभी लोग बढ़िया होंगे, मजे में होंगे, मस्त होकर के पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। मैं पवन सर सुबह आठ बजे अब आपके लिए अभी current affairs लेकर भी आया हूँ, ठीक है ना। थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं रही थी, गला वाला थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, इनफैक्ट अभी भी थोड़ा पेन हो रहा है, थ्रोट पेन, इसलिए थोड़ा सा लेट कर रहा हूँ ताकि थोड़ा रिलैक्स मिल जाए। <clears throat> अब देखिए, आज हम लोग जो बात करें इस वक्त हम लोग बात करते हैं current affairs के बारे में। Current affairs में जो हमारा कवरेज होता है वो डिफरेंट न्यूज़पेपर्स होते हैं। द हिंदू प्राइमरीली हम लोग कवर, मैं कवर करने की कोशिश करता हूँ, then Indian express, और इसके अलावा भी कहीं से भी कुछ भी अगर बेस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन अगर आता है तो उन सभी को हम लोग कवर अप करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो ये सेशन आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, इस सेशन को जरूर ज्वाइन किया करके रखा करें, क्योंकि इससे आपके एग्जामिनेशन में सवाल जरूर देखने को मिलेगा। दूसरा है कि इस सेशन का, आ, कि इस सेशन की ब्यूटी ये है कि, आ, जो भी यूपीएससी के सिलेबस में जो भी डिफाइन किया गया, जितने भी जीएस के पेपर्स हैं, उन पेपर के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर चीज़ों को, कंटेंट को डिवाइड करके रखा है कि where it is important for internal, internal, internal security, where it is related to your economy, polity, defence, environmental issues, art and culture etcetera. So this are lots of thing जिसका मैंने बहुत बहुत तरीके से मैंने ध्यान रखा है। इसलिए मुझे उम्मीद है कि ये जो current affairs का शो है ये भी डेफिनेटली आपको क्वेश्चन अभी आपके आने वाले एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा। आपने देखा ही था 2020 के पेपर में पॉलिटी के क्वेश्चंस टकराए थे, सारे के सारे क्वेश्चन टकराए थे, 17 के 17 क्वेश्चन टकराए। इवन, uh, मेंस में कुछ क्वेश्चंस मैंने फोकस के प्रोग्राम में, उस वक्त current affairs हमारा फोकस के नाम से चलता था, इस फोकस में भी हमने बहुत सारी चीजें डिस्कस करी थी जो कि आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिला था, जिसमें एक तो industrial location theory as it is आ गया था, जहां हमने iron steel and jute industry के बारे में बात किया था, आयरन स्टील के बारे में पूछा भी है। तो ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे, तो इसलिए मैंने पूरा ध्यान रखा है कि क्या आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है, क्या आपसे पूछा जा सकता है, कैसे पूछा जा सकता है। तो आप इस, uh, current affairs के शो को हमेशा ध्यान में रखा करें, इसको देखा करें, ठीक है। सो, सभी लोग आ जाइए, आ गए सभी लोग। एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए जितने भी लोग हैं। फटाफट फिर हम लोग अपनी क्लास को शुरू कर लेते हैं। जब तक छोटी सी जानकारी मेरे बारे में ये आप लोग देख ही रहे हैं, it's a brief introduction about me. ये मेरा टेलीग्राम लिंक है, जिन लोगों ने अभी तक इसे ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए। सो पॉलिटी गुरु का चैनल जो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने से आपको फायदा क्या मिलता है, इससे कि आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अगर कोई भी इश्यूज है तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, पीडीएफ के रिगार्डिंग बात कर सकते हैं, क्लास इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर दे दिया जाता है। दूसरा एक बात और भी बताना चाहूंगा कि अभी Unacademy के प्लस पे कल से एक फ्रेश बैच शुरू हो रहा है, जो कि बहुत सारे फाउंडेशंस जिसको, जिनको भी रखना है और जिनको भी 2021 के लिए तैयारी करनी है, 22 के लिए तैयारी करनी है, इतने शॉर्ट टाइम में लगता है कि उनको तैयारी करनी चाहिए। डेफिनेटली आपको क्या करना चाहिए, 18 फरवरी का बैच लेकर के फाउंडेशंस के लिए भी ये अलग बैच है जो आप देखेंगे बिगनर्स के लिए। दूसरा जिनको अभी 2021 में देना है पेपर उनके लिए भी बैच है, तो आप PAWAN10 का कोड यूज करके इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। You can join this batches, ठीक है ना। 18 फरवरी का ये बैच है। इसके अलावा आपको इस पे मिलेगा गवर्नेंस और आईआर के आपकी क्लासेस भी मिलेंगी मेरे द्वारा, ठीक है ना। एडिशनल में बैचेस के अलावा जो एडिशनल होगा वो गवर्नेंस का टॉपिक होगा जो कि मैं कवर कर रहा हूँ आपके लिए। एंड ये आप देख पा रहे होंगे, ये मेरा पूरा क्रैक प्रीलिम्स का सिलेबस है जिसको आप लोग देख लीजिए, आप लोग, uh, डेफिनेटली इससे बेनिफिटेड होंगे।
राइट। एंड, uh, ये हमारा हो गया पॉलिटिकल्स। अब जाइए, आइए बहुत सारे न्यूज है कवर करने जिसको हम लोग को कवर करना है। देखिए एक, uh, एनवायरमेंटल इश्यू है, पहले दो टॉपिक एनवायरमेंट से जुड़े हुए हैं। तो एनवायरमेंट में क्या है कि leather back nesting sites could be overrun by Andaman develop Andaman development project, ठीक है ना। लेदर बैक जो नेस्टिंग है, लेदर बैक जो है एक टर्टल है, जाइंट टर्टल होता है जिसका वेट लगभग 250 किलोग्राम से 250 किलोग्राम से 700 किलोग्राम तक होता है, ठीक है ना। So it's a giant, uh, turtle, turtle है ये। लेदर बैक नेस्टिंग साइट्स, इसका जो नेस्टिंग साइट्स है वो बताया गया है कि अंडमान निकोबार में जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं इसकी वजह से इसका नेस्टिंग ग्राउंड यानी कि जहां पर ये अंडे वगैरह देती है उसके खराब होने की संभावना है, टूटने की संभावना है। सो देखिए क्या है कि यहाँ पर कंटेक्स्ट पूरा पूरा देखते हैं कि proposal for tourism and port development, ठीक है ना, टूरिज्म और पोर्ट के डेवलपमेंट के लिए, पोर्ट के डेवलपमेंट के लिए <clears throat> Andaman Nicobar, Andaman Nicobar islands have conservations worried about, have conserva-, conservationists worried about, uh, over the fate of some of the most important nesting populations of giant leatherback turtle in this part of the Indian Ocean. अभी देखा है जैसे कि एक प्रस्ताव आया है कि टूरिज्म को और पोर्ट डेवलपमेंट के लिए अंडमान निकोबार में कुछ पोर्ट्स को और टूरिज्म के डेवलपमेंट के लिए कुछ काम किया जाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होना है, जिसकी वजह से जो कंजर्वेशनिस्ट हैं, कंजर्वेशनिस्ट हैं, इनको यह लगता है कि, कि ये जो लेदर बैक, जो जाइंट लेदर बैक टर्टल है, इनका नेस्टिंग ग्राउंड इंडियन ओशन के इस पार्ट में क्या होगा, वो डिस्टर्ब होगा, वो बहुत टूट फूट सकता है और बिखर सकता है, ठीक है, इनका ये मानना है। The largest of the seven species of the sea turtles, दरअसल क्या है कि सी टर्टल में अगर देखेंगे तो सात प्रजातियां हैं, सेवन स्पीसीज हैं जो बहुत विशाल होते हैं, जिनमें से एक हमारे पास ये लेदर बैक टर्टल भी है, is one of the largest on the planet and also the most long ranging leatherback are found in all oceans, ठीक है ना। और ये जो मोस्ट लॉन्ग रेंजिंग है लेदर बैक्स जो टर्टल्स हैं, ये सभी ओशन में पाए जाते हैं, केवल और केवल आर्कटिक में नहीं मिलता और अंटार्कटिका में नहीं मिलता है। इसका मतलब क्या है, दोनों पोल पे बस ये आपको देखने को नहीं मिलेगा, बाकी जितने भी पूरे ओशियंस हैं इन ओशियंस में ये लेदर बैक टर्टल आपको देखने को मिलेगा। सो, ये आपके पास है। Within the Indian Ocean they nest only in Indonesia. अगर बात करें हम लोग हिंद महासागर में तो इसका जो नेस्टिंग ग्राउंड है वो लिमिटेड जगह पे, जहां पे जाके नेस्टिंग ये करते हैं, ये नेस्ट करते हैं, they nest only in Indonesia में करेंगे, श्रीलंका में करेंगे एंड अंडमान निकोबार आइलैंड में ये करने का काम करेंगे। So within Indian Ocean they nest only in Indonesia, Sri Lanka and the Andaman Nicobar island, ठीक है ना। They are also listed in the schedule 1 of India's Wildlife Protection Act 1972। जिस दिन मैंने एनवायरमेंट का इंट्रोडक्शन लिया था, मैंने कहा भी था कि शेड्यूल जितने भी हैं आपके जो एनिमल्स हैं, जो शेड्यूल 1 में कौन-कौन से एनिमल आते हैं, इसको आपको ध्यान में रखना है। तो शेड्यूल 1 में इंडिया का जो ये India's wild life protection act है, डब्ल्यू पी ए, आपको याद होगा मैंने बताया भी था, W P A act, W P A 1972, इसमें जो शेड्यूल 1 है उस कैटेगरी में उसमें ये लिस्टेड है आपका लेदर बैक टर्टल। तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए जो कि बेहद महत्वपूर्ण है, ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना होगा। सो ये क्या है, India's wild life protection act 1972 है, इसकी शेड्यूल 1 में ये शामिल रहता है, शामिल किया गया है, राइट सर एंड मैम्स। चलिए पहला ये है। दूसरा भी आपका एनवायरमेंट से जुड़ा हुआ मुद्दा है, एनवायरमेंटल इश्यू है, इसमें देखते हैं क्या है।
ये कार्लापट सेंचुरी उड़ीसा है, यहाँ भी देखेंगे कि यहाँ पर अभी लगातार जो इस सेंचुरी में जो है हाथियों की मृत्यु हो रही थी, इसको कंसर्न जताते हुए इसके ऊपर एक्शन लेने की बात की गई है। तो आपको मैंने बताया था एनवायरमेंटल इशू में आपके पास wild life sanctuaries, national park, biosphere reserves, इन सारी चीजों के बारे में भी पढ़ना है। हमने ये भी आपसे बताया था कि जब आप पढ़ते हैं तो उनमें बहुत छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखना होगा कि किस टाइप का फ्लोरा फौना वहां मिल रहा है, कोई नदी वदी वहां प्रवाहित हो रही है तो उसके बारे में देखना है, कौन सा जो स्पीसीज है वो डोमिनेट कर रहा है एटसेट्रा, किस स्टेट में, तो इस तमाम बातें आपको देखनी पड़ेंगी। तो उसी लाइन पे मैंने यहाँ पर कार्लापट जो आपके पास, जो सेंचुरी है उड़ीसा का, इसको हमने कवर किया है, जो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा। तो पहला तो आपको ध्यान रखना है कि जो कार्लापट सेंचुरी है दैट इज इन उड़ीसा, ठीक है ना। मुद्दा क्या है यहाँ पर मैं कि अभी कुछ दिन पहले ही सिक्स एलिफेंट्स की मृत्यु हो गई है, डेथ हो गया है। अब ये हुआ क्यों है तो इसके पीछे का कारण बताया गया है। हेमोरेजिक जो है आपके पास स्केप्टिकामिया जो है ये आपको उनके अंदर पाया मिला है, जो कि फोर्टनाइट में, इन अ फोर्टनाइट यानी कि पंद्रह दिनों के भीतर कार्लापट सेंचुरी ऑफ उड़ीसा में देखने को मिला है, ठीक है। सो आपने देख लिया ये कि मैं छह जो रक्तस्रावी सेप्टिसीमिया से उनकी मृत्यु हो गई है हेमरेज से, ठीक है। ये दरअसल क्या है, एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। पहले तो इस डिजीज के बारे में जान लें कि ये है क्या। हेमोरेजिक जो आपका सेप्टिकेमिया है, ये क्या है, एक कंटेजियस बैक्टीरियल डिजीज है, ये बैक्टीरियल डिजीज। तो पहले आपको ध्यान रखना है कि ये जो डिजीज है that is of bacterial disease है, विच इन्फेक्ट्स एनिमल्स, ठीक है ना, विच इन्फेक्ट्स एनिमल्स, ठीक है। तो आप देखेंगे क्या कि ये जो एनिमल्स हैं ये बैक्टीरियल है ये डिजीज, ठीक है ना। सो आप देखेंगे, so bacterial disease which infects animals, which infects animals that come in contact with the contaminated water और सॉइल। जब ये जो एनिमल हैं जब किसी भी कंटामिनेटेड वाटर या सॉइल में आते हैं तो उन्हें ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन उनको हो जाता है कंटामिनेटेड, कंटामिनेटेड वाटर या सॉइल के केस में, ठीक है ना। सो अगर देखेंगे जो जल है और जो आपकी मिट्टी है उसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो वाटर और सॉइल, ठीक है ना, के कॉन्टैक्ट में अगर ये आएंगे तो इनका इन्फेक्शन हो जाता है। ये बेसिकली क्या है, इनके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को, यानी यहां से सांस नली होती है रेस्पिरेटरी, और जो लंग है उनको इन्फेक्ट करने का काम करता है। तो किस ऑर्गन को काम करता है इनके बॉडी में, तो ये भी याद रखना है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या लंग और जो लंग्स हैं उनको ये क्या करता है, उनको यह इन्फेक्ट करने का काम करता है of the animals are affected and leading to severe pneumonia. और इसके बाद इनको सीवियर निमोनिया हो जाता है। निमोनिया आप जानते हैं that is related to lungs. In fact ये मानवों में भी ये बीमारी होती है, ये निमोनिया की। तो आप देखेंगे लंग्स से आपका प्रभावित होता है, तो ये that's lead to severe pneumonia, right sirs and ma'ams. चलिए, the disease generally spread in the period right before and after the monsoons. और ये जनरली होता है क्या है, ये कब फैलता है, तो जब मानसून की शुरुआत होने वाली है तो उससे पहले या मानसून के बाद होती है, जब वाटर का कंटामिनेशन हो जाता है। Can affect cattle, buffalo and other animals. According to 2018 census की अगर हम लोग बात करें तो इस सेंचुरी में मात्र 17 एलिफेंट है, जिसमें से 6 की मृत्यु अभी हो गई है। That is a big loss to this सेंचुरी, ठीक है, कार्लापट के बारे में। अब कार्लापट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हमने बोला कि आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। ये जो है 175 स्क्वायर किलोमीटर में ये फैला हुआ है, are in area and famous for lush green dry deciduous forest में है। Varieties of flora and fauna आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड एनिमल्स जैसे क्या मिलते हैं यहाँ पे, एलिफेंट मिलेगा, लियोपार्ड मिलेंगे, गौर मिलेगा, सांभर मिलेगा, बार्किंग डियर मिलता है यहाँ पे, इंडियन वुल्फ मिलेगा, वाइल्ड डॉग मिलेगा, wild pig, sloth bear, Malabar <clears throat> giant squirrel देखने को मिलेगा, पैंगोलिन मिलेगा आपको देखने को, ठीक है ना। तो इतने सारे जो जानवर हैं, ये सारे के सारे जो वैरायटी ऑफ जो एनिमल्स हैं that you could find in Karlapat wildlife sanctuary. इसके अलावा देखेंगे क्या कि यहाँ पर वैरायटी ऑफ बर्ड्स भी मिलेंगे, जैसे कि peafowl, peacock, hornbill, red jungle fowl, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। ये सारे एनिमल्स के अलावा बर्ड्स भी आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। Hill myna, kite and reptilian fauna. In reptilian fauna में देखेंगे क्या, includes mugger, crocodile, monitor lizard, snakes, both poisonous and non poisonous are found in the sanctuary. और ये जो फॉरेस्ट है इसका जो देखेंगे consist of flora like, flora में अगर पेड़ पौधों की बात करें तो साल है, बीजा है, आसान है, हरीदा है, amla, bahada and bamboo are varieties of medicinal plant. तो ये सारे के सारे ये जो है फ्लोरा जो है आपको देखेंगे कि फ्लोरा फौना से बिल्कुल रिच पड़ा हुआ है, ठीक है ना। फौना की ये सारी वेराइटीज मिलेगी और फ्लोरा पेड़ पत्थों, पेड़ पौधों की ये वेराइटी आपको मिलेगी, ये आपको ध्यान में रखना होगा। डन सर एंड मैम्स, चलिए अब ये तीसरा इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है जो दो दिन पहले ही हिंदू में कवर किया गया था, जो छूट गया, लिंगायत्स के बारे में। लिंगायत्स के बारे में क्या है इसको भी जान लेते हैं हम लोग हैं कि जो लिंगायत ये कम्युनिटी है ना, ये डिमांड कर रही है, demanding inclusion of a large Lingayat, Lingayat subsect in an OBC quota का डिमांड कर रही है। That provides 15% reservation in the government jobs, ठीक है, जो उन्हें 15% जो रिजर्वेशन है गवर्नमेंट में, जॉब में, इसमें एंड एजुकेशन में प्रोवाइड करता है। सो कम्युनिटी डिमांडिंग व्हाट, कि इन्हें क्या कर लिया जाए, इंक्लूड किया जाए लार्ज लिंगायत सबसेक्ट्स में in an OBC quota category, OBC category में, ताकि इनको जो रिजर्वेशन हो सके वो 15% का रिजर्वेशन मिल सके in government jobs and education in the state, ठीक है, लिंगायत के बारे में। अब ये देखते हैं कि क्या है, हु आर लिंगायत, ये लिंगायत्स हैं कौन। ये जो लिंगायत्स है ना, ये डोमिनेट, डोमिनेट करते हैं कर्नाटका में, जहां इनका पॉपुलेशन लगभग 17% है, 17%, 6 करोड़ पॉपुलेशन में, 6 करोड़ पॉपुलेशन में ये 17% जो है कर्नाटका 6 करोड़ पॉपुलेशन है, 17% ऑफ टोटल कर्नाटका का पॉपुलेशन का ये आता है, ठीक है। और ये जो लिंगायत्स हैं, ये जो लिंगायत्स हैं सब, ये लिंगायत्स क्या हैं, it's classified as a Hindu sub caste, Hindu sub caste हैं ये, कॉल्ड वीर शैव लिंगायत, ठीक है ना, वीर शैव इनको बोलते हैं, लिंगायत्स बोलते हैं, वीर शैव, ये आपने हिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, वीर शैव लिंगायत्स हैं। And they are essentially followers of the twelfth century philosopher, twelfth century के जो फिलोसोफर है जिनका नाम है सेंट बसावन, इनको ये, इनके ये फॉलोअर माने जाते हैं, who started a movement to help sections of society break away from the chains of the caste, ठीक है ना। ये उन लोगों की सहायता करते हैं जो कि कास्ट सिस्टम से के, के आ, के जंजीरों से बाहर आ चुके हैं, यानी कि उनको तोड़ करके अपने कास्ट सिस्टम के स्ट्रक्चर से बाहर आ चुके हैं, उनको रिकॉग्नाइज करने का काम किया था कि उन्होंने सेंट बसावन ने, जो बारहवां बारहवीं शताब्दी के एक बहुत बड़े दार्शनिक थे, जो कवि थे, दार्शनिक थे एंड सेंट थे, ही वाज सेंट बसावन, और इन्हीं के जो फॉलोवर है उन्हीं को हम लोग बोलते हैं ये वीर शैव लिंगायत्स। और ये डोमिनेट कहाँ करता है, that is in the Karnataka. तो इतनी बातें कम से कम आपको ध्यान में रखना होगा। इनका टोटल पॉपुलेशन अभी कितना है, दैट इज कॉल्ड 17%। तो ये आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, इन चीजों को भी याद आपको रखना पड़ेगा। सर्स एंड मैप्स, जो वीर शैव लिंगायत्स है ना, ये Veer Shaiva Lingayats are an amalgamation of the followers of Basavan teachings and Veer Shaiv who follows more traditional Hindu practices, ठीक है ना। ये क्या कहते हैं, वीर शैव लिंगायत जो है ना, ये क्या करेंगे, फॉलोअर्स ऑफ बसावन से teachings and Veer Shaivs who follow more traditional Hindu practices. Lingayat community has many subsects identified on the basis of vocations they followed. और ये जिस प्रकार का पेशा अपनाते हैं तो इसके अंतर्गत ये जो जो लिंगायत्स है ना, ये लिंगायत कम्युनिटी ये विभिन्न प्रकार के पेशों को अपनाते हैं। उन पेशे के आधार पर इन्हें सब सेक्ट्स में भी क्या किया गया, आइडेंटिफाई किया जाता है on the basis of their vocation they followed, ठीक है। तो ये बातें हमारे पास है। इसके ऊपर करंट कंट्रोवर्सी क्या है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं कि जो वर्तमान में जो कंट्रोवर्सी है वो कंट्रोवर्सी क्या है, इसको जान लेते हैं। दरअसल करंट कंट्रोवर्सी में क्या है कि जो वीर शैव लिंगायत्स है ना, have been provided 5% reservation under a special category called 3B। अभी तक के वर्तमान में इनको एक फाइव परसेंट का क्या दिया गया, इनको जो है सो रिजर्वेशन दिया गया है, वो भी स्पेशल प्रोविजन किया गया स्पेशल कैटेगरी के अंतर्गत called the 3B। Subsect called the Pancha Masalai Lingayat, ये जो सबसेक्ट है कॉल्ड पंचा मसालाई लिंगायत्स हैं, बेसिकली ये एग्रीकल्चरिस्ट हैं, ये सबके सब कौन है, ये किसान हैं, ठीक है ना। और ये जो लोग हैं वो लगभग 70% ऑफ जो आपके लिंगायत्स हैं उसको उसका पॉपुलेशन ये है, यानी कि जितने भी लिंगायत्स कर्नाटका में मिलते हैं उसका 70% ये आपके पास ये पंचा पंचा मसालाई लिंगायत्स हैं। जियो नाउ अब have now reason in protest seeking reservation under the category 2A। अभी इनको रिजर्वेशन दिया गया 3B के अंतर्गत जो कि ओनली 5% को करता है। अब ये कहते हैं कि मुझे इस कैटेगरी के अंतर्गत नहीं बल्कि 2A के अंतर्गत रिजर्वेशन दिया जाए, जिसमें रिजर्वेशन 5% से बढ़कर के 15% रिजर्वेशन हो जाएगा। सो दिस इज द जो रिसेंट मोस्ट जो कंट्रोवर्सी वो यही है कि उन्होंने ये कहा है कि जो रिजर्वेशन की कैटेगरी के अंतर्गत जो 3B है उस कैटेगरी से हमें बाहर निकालो और हमें 2A में शामिल करो। उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव ये है कि 3B में आप केवल और केवल मुझे 5% रिजर्वेशन दे रहे हैं, लेकिन जब 2A में आप मुझे शामिल कर लेंगे तो that would be what 15% of the reservation. तो इसलिए ये पूरा का पूरा कंट्रोवर्सी चल रहा है कि हमें जो है आप क्या करें, ओबीसी कैटेगरी में शामिल करें। Right sirs and ma'ams, so that is the thing that required here. So what is the current current controversy? This is the current controversy. अब demand has been raised by BJP MLA, ये उनके द्वारा के टू प्रोमिनेंट सीवियर्स हैं, ये सारे लोगों ने करना शुरू कर दिया। अब protest march and rallies in parts in the north and central Karnataka since January 14 have been uh, put pressure on the Yediyurappa and to take a decision. Yediyurappa is the CM right over there. तो उनसे कहा गया कि भाई इन्हें भी क्या किया जाए, 2A से निकाल कर जो है 3B से निकाल कर 2A में शामिल किया जाए, और इसके लिए सरकार के ऊपर में प्रोटेस्ट किया जा रहा है, प्रेशर डाला जा रहा है। सो एक प्रेशर ग्रुप के रूप में अब ये काम कर रहा है।
जो नेक्स्ट छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है वो है oil and gas projects in Tamil Nadu, ठीक है ना। So PM Modi dedicates and lays foundation of the key projects of oil and gas sector in Tamil Nadu. अब इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि व्हाट इज दिस, ये है क्या। Prime Minister Narendra Modi will dedicate to the nation and lay the foundation of key projects of the oil and gas sector in Tamil Nadu on 17 February 2021 को, यानी कि आज। ये क्या करेंगे कि जो है सो, अ, ये ओएनजीसी का ऑयल एंड गैस सेक्टर को ये क्या करेंगे अभी, अ, समर्पित करेंगे देश को, राष्ट्र को करेंगे या इनॉग्रेट करेंगे। ये Prime Minister will dedicate to the nation the Ramanathapuram, Ramanathapuram, Ramanathapuram तो थूथुकुडी नेचुरल गैस पाइपलाइन है। इस पाइपलाइन का नाम याद रखना है आपको, नेचुरल गैस पाइपलाइन है जो कि कुल मिलाकर के 143 किलोमीटर का सेक्शन होगा, 134 किलोमीटर का सेक्शन होगा। सेक्शन किसका होगा? Of the Ennore, Tiruvallur, Bengaluru, Puducherry, Nagapattinam, Madurai, Tuticorin natural gas pipeline, इसका एक छोटा सा हिस्सा होगा। तो ये जो एक सेक्शन है जो बनाया जा रहा है रामनाथपुरम से थूथुकुडई तक, ये 143 किलोमीटर का होगा पाइपलाइन, ठीक है ना, जो कि एक ब्रॉडर एक नेचुरल गैस लाइन का एक हिस्सा मात्र है। इसको बनाने में टोटल कॉस्ट जो आने वाला दैट इज कॉल्ड 700 करोड़ रुपए इसका आने वाला है, राइट। अब देखते हैं इसका सिग्निफिकेंस क्या होगा। इससे होगा क्या, it will help utilize gas from ONGC gas fields and deliver natural gas as feedstock as industries and other commercial customers. तो सीधा फा-, फायदा क्या होगा कि ओएनजीसी के जो गैस से जो पाइपलाइन की सर्विस होती है, जो गैस लाइन प्रोवाइड किया जाता है, उससे क्या होगा, इस इलाके में जितने भी लोग होंगे उनको क्या होगा, इस ओएनजीसी गैस फील्ड से जो है सो गैस की सप्लाई हो जाएगी, नेचुरल गैस की सप्लाई होगी। इट विल, इट विल से क्या होगा कि it will produce low sulphur. अब ओएनजीसी जो गैस जो आएगा उसमें क्या होगा, आप देखेंगे कि लगभग लगभग क्लीन एनर्जी की बात यहाँ पर हो रही है कि जितना हो सकता है उतना हमें क्या करना है, कार्बन फ्री एनर्जी को लेके आना है। तो इसमें कंटेंट अगर देखेंगे तो it produce what, low sulphur, जो कि लेस देन 8 ppm होगा, जो कि एनवायरमेंट फ्रेंडली गैसोलीन है, एनवायरमेंट फ्रेंडली गैसोलीन है, ठीक है। And it will help reduce emission, contribute towards a cleaner environment, ये क्लीनर एनवायरमेंट की तरफ चलेगा। तो ये आपको याद रखना है कि जो गैस सप्लाई होगा ये प्रोड्यूस क्या करता है, लो सल्फर का जो है गैसोलीन प्रोवाइड करेगा, जो कि एनवायरमेंट फ्रेंडली गैसोलीन है, एनवायरमेंट फ्रेंडली गैसोलीन है। It will produce motor spirit and diesel meeting B S six specifications, जो कि भारत स्टेज 6 को क्या करता है, उसके स्पेसिफिकेशन से मीट करता है। बी एस सिक्स का मतलब हो गया भारत स्टेज 6, क्योंकि आप जानते हैं कि अभी एनवायरमेंट के कई लेवल बनाए गए हैं, तो भारत 6 जो स्टेज 6 है वो लेटेस्ट है, इसमें स्पेसिफिकेशंस है। एंड प्रोपिलीन जो पॉली, पॉली प्रोपिलीन है as a value added product यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा है, क्लीनर एनर्जी एनवायरमेंट की तरफ हम लोग मूव करेंगे, इसमें ये देखने को मिलेगा।
अब ये Disha Ravi case, what is the tool kit that has brought activist under the lens, ठीक है ना। अब ये मुद्दा आपने देखा है कि बहुत ज्यादा गर्म हो चुका है। अब ये आज हमें जानेंगे, कल भी हमारे न्यूज में था, हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली टूल किट का मुद्दा क्या है और ये दिशा रवि केस क्या है और इन्हें गिरफ्तार क्यों किया गया, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। इनफैक्ट जो तुटा गर्टन है उनके बारे में भी बात करेंगे हम लोग कि उनका क्या रोल है इसके अंतर्गत। तो देखिए दरअसल क्या है ना कि ये टूल किट क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा पहले बात करना है। What is this tool kit, ठीक है ना। इस टूल किट को एज ए डॉक्यूमेंट समझ सकते हैं। ये जो टूल किट है that is the kind of document. समझने की कोशिश कीजिए क्या है, डॉक्यूमेंट एक प्रकार का है। This is a kind of tool kit is a document. अब डॉक्यूमेंट किसके लिए भैया, इसमें क्या है कि जो स्वीडिश एनवायरमेंटलिस्ट है that kid Greta Thunberg, जो कि 18 इयर्स के मात्र हैं, उन्होंने क्या किया है कि अपनी सॉलिडारिटी, अपना सपोर्ट जो है इंडिया में हो रहे फार्मर्स के साथ उन्होंने सपोर्ट करने के दिखाना शुरू कर दिया, ठीक है ना। और ये माना गया है कि that is against the government. इसमें टूल किट में के, के बारे में बताया गया है कि कैसे कैसे पूरा का पूरा जो है सो प्रोटेस्ट किया जाएगा, प्रोटेस्ट कैसे करना है, कि किधर करना है, अगर कभी पुलिस वहां अगर आती है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको कहां अप्रोच करना चाहिए, एटसेट्रा। इसका मतलब क्या है कि पूरा का पूरा जो टूल किट का है एक डॉक्यूमेंट बनाया गया है। ये डॉक्यूमेंट क्या है कि जो भारत में जो भी किसान आंदोलन चल रहा है उसको ये सपोर्ट करने के लिए बनाया गया है, सपोर्ट करने के लिए। और सपोर्ट भी जो है वो इस तरीके से किया जा रहा है जो कि आपका सेडिशन माना जा रहा है, एक तरीके से सेपरेटिस्ट टेंडेंसी को यहाँ मजबूत किया जा रहा है, ठीक है। तो उनका ये कहना था। हालांकि जो ग्रेटा थनबर्ग के उनके जो पहले के ट्वीट थे उनको उन्होंने डिलीट भी कर दिया, फिर बाद में उन्होंने दूसरा फ्रेश डाला और उन्होंने कहा कि still in support of the farmers of India, farmers जो इंडिया में कर रहे हैं, और उन्होंने डिमांड किया और बहुत सारे डॉक्यूमेंट के साथ उन्होंने बहुत सारे हैशटैग करके उन्होंने जो है सो आपको कहा कि भाई आपको अगर अप्रोच करना है, इसमें कोई सहायता चाहिए, कोई सपोर्ट अगर चाहिए तो आपको कहाँ कॉन्टैक्ट करना ये भी बताया गया, ठीक है। अभी जो इंटायर डॉक्यूमेंट उसका बनाया गया टूलकिट का, वो एक तरीके खालिस्तानी जो मांग चल रहा था, जो कि एक सेपरेटिस्ट टेंडेंसी थी, जो पंजाब में आतंकवाद को प्रश्रय दे रहा था, ठीक है ना, उसका एक तरीके से यहां पर इन्वॉल्वमेंट दिखा है। उसका एक ऑर्गेनाइजेशन, एक पीस है, उसका पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट तैयार करने का काम इंडिया में ही किया गया और उसमें दिशा का इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है ना, दिशा का इन्वॉल्वमेंट है। तो इन्होंने क्या किया, इनको उन्होंने केवल इस टूल किट को स्प्रेड ही नहीं किया, बाद में पुलिस को पता चला कि इसका जो डेटा सर्वर है, जो इसका जो एडिट करने का है, उनको आ, उनको डेवलप करने में भी दिशा का बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है, योगदान है। इसलिए पुलिस ने क्या किया, दिशा को आ, जो है अरेस्ट किया। आइए इसी कंटेक्स्ट में पूरे के पूरे न्यूज को भी हम लोग समझते हैं कि what exactly Disha Ravi case क्या है पूरी तरीके से। जो एक्टिविस्ट दिशा रवि हैं is in custody of the Delhi police, वो कस्टडी में दिल्ली पुलिस के, फॉर एडिटिंग, ये एडिट किया है उन्होंने, editing unsharing your tool kit, जो टूल किट है ये इसको उन्होंने एडिट करने का काम किया, यानी कि इसके जो कंटेंट्स हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो उसको एडिट करने का काम किया और इसको शेयर करने का काम किया। और इस टूल किट में मैंने बताया कि एक प्रकार का डॉक्यूमेंट है जिसमें बताया ये किस तरीके से आपको इसको आ, किसान आंदोलन को लेकर के आगे चलना है, इसमें कौन लोग इन्वॉल्व होंगे, अगर कभी आपको कोई दिक्कत आ रही है, पुलिस अगर आ रही है तो आपको किसको कॉन्टैक्ट करना है, ठीक है ना। यानी कि against the against the government आपने ये सारी बातें कही हैं और इन सबों को एडिट करने का काम दिशा रवि ने करा है, साथ ही साथ इन्होंने इसे शेयर भी किया है इस टूल किट को with globally known team टीन एंटी क्लाइमेट जो चेंज कैंपेनर है ग्रेटा थुनबर्ग, थुनबर्ग ने इसको ट्वीट किया था इसको हैशटैग के साथ इस टूल किट को। सो दिस डॉक्यूमेंट या tool kit has been shared by this, और इसको फर्दर शेयर करने का काम किया था एक्टिविस्ट दिशा रवि ने, ठीक है ना। और बाद में पुलिस को यह पता चला कि ये जो दिशा रवि है, it's she has not only shared this tool kit, बल्कि उन्होंने क्या किया, इसको एडिट करने का भी काम किया है, यानी कि इसके जो कंटेंट है उसको डेवलप करने में इनका भी बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है ना, उनका योगदान है। तो अब आइए देखते हैं क्या है। Some others have also been booked, कुछ और भी लोग हैं जिन्हें इसमें बुक किया गया for coordinating with pro Khalistan outfit Poetic Justice Foundation. एक पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन है जो कि प्रो खालिस्तानी आउटफिट है ये, ठीक है ना, जो खालिस्तान के डिमांड को सपोर्ट करता है। और आप जानते हैं कि इतना बड़ा जो अभी आंदोलन हुआ है इसमें बहुत सारे इंटरनेशनल इवेंट बन गया, ये किसान आंदोलन से ज्यादा बढ़ करके ये काफी बड़ा एक आंदोलन बन गया है, जिसमें आप देखेंगे क्या कि इंटरनेशनली इसकी चर्चा हो रही है। और आप जानते हैं कि कहीं भी कई जगह होता ये है, ये भी माना जा रहा है कि जो कुछ फॉरेन जो एलिमेंट्स हैं वो क्या करें, इस मूवमेंट को ये हवा देने का काम भी कर रहे हैं। सो, अब ये रिलेशंस अब आपको नेक्स्ट कनेक्शंस जो आपको देखने शुरू हो गए। इसमें आपने देखा कि पहला जो कनेक्शन है वो ये एस्टैब्लिश हो रहा है कि जो प्रो खालिस्तानी आउटफिट है, जिसका एक संस्थान है जिसका नाम है पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन, उसी के माध्यम से इसको ये जो जो आपके पास अभी टूल किट आया है उसको शेयर किया गया है in connection with the protest by farmers unions over the new farm laws, new farm laws को लेकर के। A toolkit has become a handy tool. ये टूल किट क्या है ये जान लीजिए, एक हैंडी टूल है। Basically this is a document in sustaining a movement, कि किस तरीके से इस आंदोलन को जिंदा रखा जा सके। सो सस्टेनिंग अ मूवमेंट और campaign in times of social media influencers, ठीक है ना, किस तरीके से अभी अब क्या करना है, ये जो किसान आंदोलन चल रहा है उसको सस्टेन करना है, ठीक है। सरकार चाह रही है कि आंदोलन खत्म हो जाए, कॉम्प्रोमाइज हो जाए, सरकार भी चाह रही है कि जो डिमांड किया जाए वो रखा जाए, लेकिन आपने देखा है कि सोशल मीडिया के जमाने में इस सोशल मीडिया के माध्यम से किस तरीके से, एक तरीके से मैं बात कहूं तो पूरा का पूरा जो किसान आंदोलन चल रहा है, ऑर्गेनाइज है, उसको ऑर्गेनाइज रखना, कैसे उसे नेतृत्व प्रदान करना है, कहीं भी कोई इश्यू अगर आ रहा है तो कौन कॉन्टैक्ट पर्सन होगा, इन सबों से बात करना, इन सबों के लिए ये जो है टूल किट को डेवलप किया गया। So that is a very handy tool, जो कि ये पूरा का पूरा एक डॉक्यूमेंट है, पूरा डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है, ये जो टूल है दैट इज कॉल्ड डॉक्यूमेंट, कि आपको बताया गया कैसे करना है, कब ऑर्गेनाइज करना है, किससे मिलना है, किससे बात करना है, ये तमाम चीजें इस टूल किट में डाली गई हैं, राइट। सो इस तरीके से देखेंगे क्या कि ये जो आंदोलन है उसको सस्टेन करने के लिए इंटरनेशनल जो एरिना के जो लोग हैं वो भी इसमें शामिल हो चुके हैं। So it is a document created as an explainer on an issue as a guide to everybody. So ये क्या है, गाइड टू एवरीबॉडी है, who is associated with, who is associated with the campaign or can be roped in to give a fillip to the campaign, ठीक है। सो पूरा का पूरा जो डॉक्यूमेंट किया गया है उसमें पूरा का पूरा क्रिएशन ये बताया गया, एक्सप्लेन किया गया है एज एन एक्सप्लेनर कि कैसे इस आंदोलन को गाइड किया जाए, कैसे इसको सस्टेन किया जाए, ये तमाम बातें यहां पर आपको देखने को मिल रही है। It also provides a road map of how to take forward, how to take forward the campaign और agitation, explaining what needs to be done, when and how, ठीक है ना। ये प्रोवाइड करता है पूरा का पूरा एक रोड मैप कि कैसे इसे आगे लेकर चलना है, यानी कि जो आंदोलन होगा इस आंदोलन का कोर्स क्या होगा। यानी कि इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं कि किसानों के मुद्दे नहीं रहे। किसानी के मुद्दों को आगे करते हुए इसके अंदर एक इंटरनेशनल पॉलिटिक्स हो रही है जो कि अगेंस्ट इंडिया है, अगेंस्ट इंडिया है। इसमें आपने देखा कि बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व हो गई हैं। अब किसानों को ये अपने अधिकारों के बारे में लड़ना चाहिए कि उनके अधिकार क्या हैं। एमएसपी की बात है, एमएसपी की बात होनी चाहिए, या अदर कोई अगर बात हो रही है, वो उन मंडी की बात हो रही है तो मंडी के बारे में बात होनी चाहिए। लेकिन अब इसका मुद्दा पूरी तरीके से अलग हो गया। अब एक तरीके से देखें, पूरा रिसर्च है कि अभी आंदोलन का मूव क्या है, मूव क्या है, कैसे उसे डायरेक्ट करना है, कैसे इसको सस्टेन करके रखना है ताकि जो भारत सरकार है वो परेशान रह सके, परेशान रह सके। इसके लिए पूरा का पूरा ये जो कार्यक्रम किया जा रहा है, इस टूल किट के माध्यम से इसे सपोर्ट किया जा रहा है, इसे हवा देने का काम किया जा रहा है। ठीक है, चलिए टू बी डन। नेक्स्ट आइए, what is the case now. अब ये केस क्या है वर्तमान में देखेंगे, जो प्रेजेंट केस है, the tool kit became an accidental disclosure. ये अभी गलती से ये डिस्क्लोज हो गया when Greta Thunberg on 5 February shared a Google document. जब उसने गूगल डॉक्यूमेंट को शेयर कर दिया, किसने? ग्रेटा थनबर्ग ने, अ टूल किट, ठीक है ना, a tool kit inadvertently, she deleted the tweet later but it became a headline, ठीक है ना। बाद में उन्होंने इस टूल किट को जो है सो डिलीट कर दिया, लेकिन ये जो है पूरे के पूरे इंटरनेशनल न्यूज में एक जो है सो एक खबर बन गई। और ग्रेटा थनबर्ग के बारे में आप जानते हैं क्या है कि वो एक एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं, जो भी दुनिया के जितने भी एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं या जो ग्लोबल गवर्नमेंट्स हैं उनको क्लाइमेट चेंज को लेकर, ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के वो क्या करते हैं, चैलेंज करती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए। So what is the Khalistan movement, इसको भी समझ लेते हैं, ये मूवमेंट क्या है ये भी जान लीजिए। दरअसल क्या है, जो खालिस्तान मूवमेंट है ना, एक सेपरेटिस्ट कैंपेन है। ठीक है, एक सेपरेटिस्ट कैंपेन है, यानी कि अलगाववाद की ये जो है कैंपेन चलती है, और इसको प्राइमरली जो सपोर्ट करने का काम करता है backed by Pakistan to foment terrorism during 1980s in Pak, in Punjab. ठीक है ना, जब आपने देखा कि 1980 के दशक में जब पंजाब में टेररिज्म फैल रहा था तो इसको जो है सो यही खालिस्तान मूवमेंट के माध्यम से सस्टेन किया गया पाकिस्तान के द्वारा। There have been attempts in recent times by groups of based in Pakistan and Canada to revive the campaign with no practical traction in India. ठीक है ना, ये इधर रिसेंट टाइम्स में, इधर हाल हाल के दिनों में आपने देखा होगा कि कई ग्रुप्स हैं जो सक्रिय हो गए, जो कि पाकिस्तान में स्थित हैं या कनाडा में स्थित हैं, ताकि वो क्या कर सकें, जो खालिस्तानी जो कैंपेन चल रहा है, ठीक है ना, उसको ये रिवाइव कर सकें। जो बैठे हैं कहाँ, कनाडा में, जो बैठे हैं कहाँ, पाकिस्तान में, ठीक है ना, जिनका भारत से कुछ लेना देना नहीं है, right. So it is the entire issue of this, जिसको बारे में आपने जान लिया। ठीक है सर एंड मैम्स, ठीक है, चलिए नेक्स्ट है India to grow 10% in financial year 2020। अभी एक ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है, वो S and P global ratings है। India is expected to grow at the rate of 10% in the next financial year. ठीक है, ऐसा बताया कि ये जो एस एंड पी ग्रुप है उसकी रेटिंग के हिसाब से भारत जो है अगले वर्ष वो 10% के हिसाब से ग्रो करेगा, 10% in the next financial year. The forecast has been made taking into consideration the economic recovery. ठीक है ना, और इस बात को ध्यान में इसलिए रखा गया है कि भारत की जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो काफी तेजी से होती चली जा रही है।
Therefore, this forecast is a way below the 11% growth projected by the economic survey for the fiscal year 2022. जबकि आपने देखा है कि जो फिस्कल अभी जो अनाउंस किया गया है निर्मला सीतारमन जी के द्वारा, जो वित्त मंत्री के द्वारा इकोनॉमिक सर्वे के प्रेजेंट के द्वारा, प्रेजेंटेशन के दौरान, जिसमें उन्होंने बताया कि हमारा जो ग्रोथ रेट होगा वो कितना होगा, 11% होगा। ये इससे नीचे है, यानी कि जो एस एंड पी जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसने बोला है कि लेस देन 11% होगा, that will be 10% India का जो इकोनॉमिक ग्रोथ रहने वाला है। The projected rebound, the projected rebound in the financial year 2022, however, comes on a lower basis with the Indian economy projected to contract to 7.7 this fiscal year. इसमें बोला गया है कि इंडिया का जो डेवलपमेंट होना है, जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, उसमें कॉन्ट्रैक्शन यानी कि पिछले वर्ष की तुलना में 7.7% का आपको क्या कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलेगा, संकुचन देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से इसका इंपैक्ट जो है वो उसका इकोनॉमिक ग्रोथ पे आपको 10% ही दिखाई देगा, that won't be 11%। For the recovery in growth in the next fiscal year, recovery in the growth in the next fiscal year, S and P, S and P जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है, relied on factors like flattening of the COVID-19 infections curve, good agricultural performance and pickup in government spending, ठीक है ना। सो ये सारी चीजें आपने देखी हैं कि अब देखेंगे कोविड नाइनटीन का जो है प्रभाव कमता चला जा रहा है, एग्रीकल्चर में भी हमारा परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है और गवर्नमेंट के स्पेंडिंग भी under pickup in the government spending भी आपको देखने को मिला डिफरेंट सेगमेंट्स में। However, S&P warned that India needs many things to be right for its recovery to continue. इसके अलावा भारत को अभी कई कुछ करने की जरूरत है ताकि ये क्या कर सके, अपनी रिकवरी रेट को और भी फास्टर कर सके, ये भी बताया यहाँ गया है। एजेंसी ने यह भी बात कही कि India needs to be quickly vaccinate most of its 1.4 billion population. और इस एजेंसी में यह बताया गया कि भारत के लिए जरूरी है कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपने पूरी की पूरी आबादी जो 1.4 बिलियन है उसको वैक्सीनेट करे, पूरी आबादी को वैक्सीनेट करना उसके लिए जरूरी है। एस एंड पी का एक्सपेक्टेशन ये है कि performance of India's banking sector will start improving materially in the fiscal year 2023। और जो बैंकिंग सेक्टर है इसमें जो आप देखेंगे मटेरियली इंप्रूवमेंट दिखाई देना शुरू होगा फिस्कल ईयर 2023 से, ये इनका मानना है। As per the agency, a sustained in earning rebound is key for rating to stabilize. The Indian economy is still facing important risk, जैसे कि इसमें क्या है, transition from stabilization to recovery and the country faces a permanent loss of about 10% of the GDP output versus pre-pandemic path. ये सारी चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं, राइट सर्स एंड मैम्स। चलिए नेक्स्ट आइए ई चवन्नी पोर्टल। ये ई चवन्नी पोर्टल क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं। जो यूनियन डिफेंस मिनिस्टर है ना श्री राजनाथ सिंह जी, उन्होंने क्या किया, रिसेंटली लॉन्च किया है ई चवन्नी पोर्टल। ये पोर्टल है, ठीक है ना, चवन्नी पोर्टल किसके लिए किया है? It is a portal that will allow cantonments residents, यानी कि कैंटोनमेंट इलाके में जो भी लोग रह रहे हैं, to register complaints related to civic issues. अगर उनको कोई भी सिविक इश्यूज है, जो छावनी के इलाके में कोई लोग रह रहे हैं और उनके पास कोई भी अगर सिविक इश्यूज है, यानी कि आप जानते हैं जो म्यूनिसिपैलिटी का काम होता है उससे रिलेटेड कोई भी अगर इश्यू है, तो आप इस पोर्टल पे आप क्या कर सकते हैं, अपने अपना कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं, जिसका नाम है ई छावनी पोर्टल, ठीक है ना, ई छावनी पोर्टल। ये जो देख रहे हैं ई छावनी पोर्टल हो गया, ठीक है। सो ई छावनी पोर्टल हमने देख लिया।
And it will offer services to over 20 lakh citizens who have been living in 62 cantonment boards across the country, ठीक है ना। और अब देखेंगे क्या कि इट विल ऑफर कितना करेगा, 20 लाख जो सिटीजन्स हैं वो जो रह रहे हैं living in 62 cantonment boards across the country, यानी पूरे देश में अगर देखेंगे तो बा-, 62 छावनियाँ हमारे पास हैं। इन छावनियों के अंतर्गत देखेंगे क्या कैंटोनमेंट एरिया में लगभग 20 लाख की आबादी रहती है, ठीक है, 20 लाख की आबादी रहती है। The portal will provide online municipal services through a multi tenancy central platform के माध्यम से ये किया जाएगा। Residents of the cantonment board will be able to register their complaints, ठीक है ना। अब जो भी लोग जो रहते हैं, जो निवासी हैं, जो इन छावनी के क्षेत्रों में रहते हैं, वो अपना कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं regarding civic issues on this portal, ठीक है ना, and will be able to resolve them while sitting at home. और घर बैठे ही वो क्या करेंगे, इस जो उनकी समस्या है उसका समाधान वो करवा पाएँगे, ठीक है। तो ये जो छावनी आपका शुरू किया गया है पोर्टल, उसमें आप सभी के इश्यूज को लेकर के अपने इश्यूज को दर्ज करवा सकते हैं and able to resolve them sitting at home. Through this portal people will be able to get their documents like trade licenses, ठीक है ना। अब इसके अलावा और भी बहुत सारी सर्विसेज इस पोर्टल पे आपको मिलेंगी, जैसे कि ट्रेड लाइसेंस आप ले सकते हैं, रिन्यूअल ऑफ लीजेस हो सकती है, मोबाइल आपके पास टॉयलेट लोकेटर्स हो सकते हैं, वाटर एंड सीवेज कनेक्शंस हो सकता है, application for birth and death certificate, ये सारा का सारा जो म्युनिसिपैलिटी का काम होता है ये भी जानते हैं। आप जानते हैं कि कैंटोनमेंट बोर्ड जो होते हैं वो भी क्या होता है, लोकल बॉडी ही होता है। जिस तरीके से म्युनिसिपैलिटी शहरों में काम करती है उसी तरीके से जो कैंटोनमेंट बोर्ड्स होते हैं ना वो भी क्या करते हैं, म्युनिसिपैलिटी का सारा का सारा काम करता है, but that is under the control of the defence, जो आर्मी का इलाका होता है उसके अंतर्गत आता है। तो इसी के लिए लॉन्च किया गया है कि जो, जो सिविलियंस हैं, जो कैंटोनमेंट के इलाके में रहते हैं, छावनी के इलाके में रहते हैं, उनको अगर सिविक इश्यूज कुछ भी है तो उस छावनी के इलाके से संबंधित कोई भी सिविल इश्यूज है, चाहे वो किसी प्रकार का है, तो इसके लिए वो अपना क्या कर सकते हैं, अपनी शिकायत को दर्ज करवा सकते हैं और घर बैठे ही उनके शिकायत का समाधान कर लिया जाएगा। इसके अलावा उन्हें कई प्रकार की सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाई जाएँगी, जैसे कई डॉक्यूमेंट आपको बनाने होते हैं, जैसे कि बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट, तो वो भी इसके माध्यम से आप कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर ये डाल सकते हैं। सीवरेज कनेक्शन के लिए वाटर और सीवरेज कनेक्शन अगर आपको लेना है, ठीक है ना, सीवरेज का, तो वो आप कर सकते हैं। इसके अलावा मोबाइल जो टॉयलेट लोकेटर्स होते हैं वो आप इसके आइडेंटिफाई कर सकते हैं, रिन्यूअल ऑफ लीजेस कर सकते हैं, ट्रेड लाइसेंसेस प्राप्त कर सकते हैं। So it is a holistic platform ये बनाया गया है एंड सीवरेज कनेक्टिविटी एप्लीकेशंस को लेकर के। राइट सर एंड मैम्स, चलिए आ जाइए नेक्स्ट आइए देखते हैं क्या है कि ई छावनी पोर्टल के बारे में थोड़ा सा बात करें। ई छावनी पोर्टल है क्या? ये जो, जो ई छावनी पोर्टल है ना, इसको जॉइंटली डेवलप किया गया। डेवलप करने के लिए इसके अंदर का जो है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स है limited, that is called BEL, directorate general defence estates DGDE and e gov foundation, ये तीसरा, और चौथा है national informatics centre, that is called NIC. यानी कि ये चार संस्थाएँ हैं जॉइंटली मिलकर ई छावनी पोर्टल का निर्माण कर रही है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया limited, that is called BEL, directorate general defence estates है डीजीडीई, नेक्स्ट है ई गव फाउंडेशन एंड नेक्स्ट है हमारे पास national informatics centre, that is called NIC. इन सबों ने मिलकर के इसे डेवलप करने का काम किया है। तो ये ई छावनी पोर्टल है will be set Step forward towards smart governance. और ये जो आप देखेंगे ई छावनी का जो प्रयास है ना, दरअसल क्या है कि अभी हमारे यहाँ देखेंगे स्मार्ट सिटी, स्मार्ट एडमिनिस्ट्रेशन, ये सारी चीजें का एक पार्ट है। So this is a part of what smart governance, ये स्मार्ट गवर्नेंस का एक हिस्सा है, ठीक है ना। यानी कि आप घर बैठे ही सारी चीजों को आप ऑनलाइन आप क्या कर सकते हैं, अपनी शिकायतों को दर्ज करवा सकते हैं और कई सुविधाओं का लाभ घर बैठे ही उठा सकते हैं। So it is a step towards e smart governance जिसको हम लोग बोलते हैं। और ये जो है प्रोवाइडिंग सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज, ये गवर्नेंस का मुद्दा है, ये आप ध्यान में रखेंगे। ये सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहा है to the residents of the cantonment area across the country. आपने देखा क्या कि पूरे का पूरा देश के अंदर के बासठ छावनियां हैं जिसमें लगभग बीस लाख से अधिक लोग रहते हैं। इन सभी के लिए स्मार्ट गवर्नेंस का ये तरीका है जो घर बैठे ही वो सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस को प्राप्त कर सकते हैं, सर्विसेज को का लाभ उठा सकते हैं, citizen centric services to the residents. ठीक है सर्स एंड मैम्स, चलिए ओके, सो इन बातों को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आइए, first route of Kochi water metro inaugurated, ठीक है ना, first route of Kochi water metro inaugurated, mind wall, water metro inaugurated, ठीक है। ये देखते क्या है। अब जो केरला के चीफ मिनिस्टर हैं पी विजयन, उन्होंने इनॉग्रेट किया पहला route and terminal buildings of Kochi water metro, ठीक है ना, first route and terminal buildings of Kochi water metro. It is a project of Kochi metro metro rail limited aimed at connecting the island around the city city using state of the art boats, ठीक है, इसके के माध्यम से करेंगे। Kerala CM inaugurated the first route of the project from Vyttila to Kakkanad, Kakkanad तक ये किया गया है, ठीक है ना, वाइटिला से काकानाड तक इसको किया गया है, ठीक है। ये नाम थोड़े से हैं, थोड़ा हम लोग के लिए टिकलेस हो जाता है थोड़ा सा लेना, बट ध्यान में रखेंगे। अब इसके लिए टोटल का जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है that is 747 crore water metro project है, will provide an accessible and eco friendly transportation mode specially for people living in 10 islands of the mainland, ठीक है ना। ये केरला के 10 आइलैंड्स को ये क्या करेगा, कनेक्ट करेगा, को कनेक्ट करने का काम करेगा। In the first phase of the project लगभग 23 AC ferries without 100 passenger capacity will be introduce. अब ये क्या है ना कि बोट के माध्यम से आपको क्या करना है, एक मेट्रो का लिंक क्रिएट करना है, ठीक है। ये कैसे करेंगे, तो जितने भी 10 आइलैंड्स हैं उनके बीच में इंटरकनेक्टिविटी को इंप्रूव करना है। इसके लिए क्या किया गया है, 20 एसी फेरीज का, यानी कि जो बोट्स होते हैं ना फेरीज, वो 23 एसी फेरीज का आ, को लॉन्च किया जा रहा है, इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, जिसकी कैपेसिटी पर फेरीज कितनी होगी, 100 पैसेंजर्स की कैपेसिटी होगी। फर्स्ट फेज में इसको इंट्रोड्यूस करेंगे। This will be battery powered and disabled friendly, ठीक है ना, will boost tourism on the island. ये क्या है, बैटरी पावर्ड होगा एंड डिसेबल्ड ये फ्रेंडली होगा, ठीक है ना, ये बात समझ पा रहे हैं। ये क्या होगा, ये बैटरी पावर्ड होगा। There will be no reliance on fossil fuels, और इससे क्या होगा कि फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर में हमारा रिलायंस जो है वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि आपने देखा क्या है, ये बैटरी पावर्ड है, ये बैटरी पावर्ड है and disabled friendly and will boost tourism on the tourism on the island, ठीक है। तो मेट्रो का मतलब ऐसा नहीं है कुछ मेट्रो को आप समझ लें कि जैसा आप दिल्ली मेट्रो को देख रहे हैं या कुछ और देख रहे हैं, ये इनफैक्ट क्या है, यहां पर मैं आपके पास क्या होंगे, फेरीज होंगी, बोट्स होंगी। इट्स बोट्स के माध्यम से आप 10 आइलैंड्स को आप क्या करेंगे, कनेक्ट करने का काम करेंगे।
अब यहां देखते हैं क्या है इसके मतलब पनम कुट्टी ब्रिज बनाया गया। केरला के जो सीएम है इनॉग्रेट किया है 250 मीटर का Panam Kutty bridge at the event. The bridge connects Pettah and Thirupunithura across the Purna river. Purna river, so ये पूर्णा रिवर है, रिवर को कनेक्ट करेगा। This has been built by KMRL as part of widening the Pettah SN Junctions corridor into a four lane road, ठीक है ना, और इसकी कनेक्टिविटी रोड से भी होगी, ठीक है ना। The bridge has been constructed at a cost of 17.2 metre crore rupees का, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए क्या है कि new director general of ISA हैं, इनके बारे में बात कर लेते हैं। आईएसए का मतलब क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ये फिर एनवायरमेंटल इशू आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, साइंस एंड टेक से भी जुड़ा हुआ है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस क्या है? Has announced doctor Ajay Mathur as its new director general. Doctor Ajay Mathur को इसका न्यू डीजी बनाया गया है following his election as the first special assembly of ISA members, ठीक है। ये आपने देखा, तो ये नाम आपको याद रखना है, doctor Ajay Mathur international solar agency के जो अलायंस है उसके डायरेक्टर, नए डायरेक्टर जनरल इनको चुना गया, निर्वाचित किया गया अंतरराष्ट्रीय गठबंधन। डॉक्टर माथुर जो है replaces mister Upendra Tripathi who have served as the director general since inception of ISA. आप देखेंगे जब से आईएसए का गठन किया गया था तब से एक भारतीय जिनका नाम है त्रिपाठी जी, मिस्टर उपेंद्र त्रिपाठी, ये इसके क्या थे, डीजी थे। अभी उनको रिप्लेस करके डॉक्टर माथुर को अभी बनाया गया है इनका डीजी। अब ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। दरअसल क्या है कि जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है सर, इसको एनवायरनमेंट के लिए ध्यान में रखेंगे, बहुत जरूरी है। ये कॉलिशन है 73 मेंबर कंट्रीज का, 73 मेंबर कंट्रीज का, 73 मेंबर कंट्रीज का। इसे स्टैब्लिश किया गया था 2015 में to accelerate the demand for and use of safe, sustainable and affordable solar energy for all, ठीक है। इसको, इसकी स्थापना की गई 2015 में। इसमें टोटल जो स्ट्रेंथ है वो 73 लोगों का है, 73 जो मेंबर कंट्रीज है वो है। और इनका डिमांड क्या है? Demand for use of safe and sustainable and affordable solar energy for all. तो जितने भी लोग हैं उन सभी को safe, sustainable and affordable solar energy मिले, इसके लिए इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस को स्थापित किया गया 2015 में। इसका जो उद्देश्य है ना, उद्देश्य क्या है कि मोबिलाइज करना है लगभग 1 ट्रिलियन डॉलर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, ठीक है ना, लगभग 1 ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट इसको मोबिलाइज करना है, ठीक है, इनटू सोलर प्रोजेक्ट्स। और इसका टारगेट जो रखा गया है दैट इज बाय 2030, 2030 तक आपके पास क्या होना चाहिए, 1 ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट आपके सोलर प्रोजेक्ट में आपको दिखना चाहिए। अब through focused advocacy, policy and regulatory support, capacity building and by overcoming perceived investment barriers, ठीक है ना, कि जो भी बैरियर्स हैं आपके पास इन्वेस्टमेंट को लेकर के उसको आपको क्या करना, ओवरकम करना है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाए नगोई ओकांजो इवेला, ये इनके बारे में जान लेते हैं क्या है। डब्ल्यूटीओ ने क्या किया है, नाइजीरिया के जो फॉरेन फाइनेंस मिनिस्टर हैं नगोजी ओकोंजो इवेला, इनको first female, first African leader handing her the task of restoring trust in the rule based global trading system में इनको डाला गया है, ठीक है ना, first female and first African leader.
हाँ, the task of restoring trust in the rules based global trading system के अंतर्गत। द डब्ल्यूटीओ में कितने मेंबर हैं कुल मिलाकर के आइए इसके बारे में जान लेते हैं। डब्ल्यूटीओ में एक सौ चौंसठ मेंबर हैं, जिनका selection unanimously selected the 66 year old development economist to serve a 4 year, ठीक है ना, 4 year term as director general. इनको डीजी चुना गया, किसका? डब्ल्यूटीओ का। डब्ल्यूटीओ का डीजी चुना गया है और ये डीजी का जो कार्यकाल होता है वो कितने साल का होता है? ये 4 इयर्स का होता है, ठीक है। इनका appointment came after new, uh, new United States president Joe Biden endorse the candidacy, ठीक है ना। और इनके नाम को सपोर्ट किया गया यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन के द्वारा, ठीक है ना, सपोर्ट किया गया। And had been blocked by former president Donald Trump, जिसे कि डोनाल्ड ट्रंप ने बंद कर दिया था। ये ओकांजो इवेला जो है ये कौन है, इनके बारे में बात करते हैं। इवेना, इवेला ये दरअसल नाइजीरिया की जो फॉर्मर ये फाइनेंस मिनिस्टर है और 25 इयर्स का इनका कैरियर रहा at the world bank. 25 years उन्होंने वर्ल्ड बैंक में भी एज एन इकोनॉमिस्ट काम भी किया है। She had worked for 25 years in even World Bank, where she rose to the number of 2 position of managing director. She holds both US and Nigerian citizenship. ठीक है ना, इनके पास नाइजीरिया की और यूएस की दोनों की सिटीजनशिप है, ये दोनों जगह की सिटीजनशिप को होल्ड करती हैं, ठीक है। चलिए सर, ये हमने देख लिया। आगे जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है इसके बारे में बात करें, ये इंटरनेशनल बॉडी है that deals with the rules of trade between nations and its hearts are the WTO agreements negotiated among the bulk of the world's nations and ratified their legislatures. ठीक है, so as its hearts are the WTO agreements negotiated among the bulk of the world's nations and ratified its legislatures. ये सारी चीजें हो गई, हमने ये कवर कर लिया, done, we are dead this. Uh, इसके बारे में दो चीज और चीज जान लेते हैं। लेदर बैक समुद्री कछुआ ये यहाँ पर आ गया आपका थोड़ा, जो आपके लेदर बैक जो सी टर्टल है ना, इसको इसका जो साइंटिफिक नेम है ये भी जान लीजिए, डर्मोसेलस कॉरसिया है, ये largest of the seven sea है, ये हमने बता दिया था आपसे। दूसरी दो चीजें और भी है जो आपको मैं बता दूँगा यहाँ पे। It is only living species in the genus Dermochelys and family Dermochelyidae. It can easily be differentiated from other modern sea turtles by its back of bony cells, hence named instead the carapace is covered by skin and oily flesh. That's it. So ये सारी चीजें हैं जिसको हम लोगों ने आज कवर कर लिया सब, ठीक है ना, ये बातें हो गई। अब आपको बताना चाहूँगा एक दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देख लीजिए कि 20 और 21 को ना आपके पास क्या हो रहा है, एक जो Unacademy का समिट हो रहा है in association with Hindu group, ठीक है। इसमें 70 आइकॉनिक स्पीकर्स आएँगे, 20 टॉक्स एंड डिस्कशंस होने वाले हैं, हैंडआउट्स वगैरह भी आपको दिए जाएँगे। तो आपको इसको प्लीज ज्वाइन कर लीजिए Unacademy Summit 2.0 को अभी रजिस्टर कर लीजिएगा, जो आपके लिए एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस होने वाला है, आप इसको कर सकते हैं। दूसरी बात मैं बता दूँ कि Unacademy के प्लस पे 18 फरवरी को एक नया बैच शुरू हो रहा है, फाउंडेशन बैच है। ये सारे आपके लिए यूपीएससी, पीसीएस वगैरह को आपको काफी केटर करने वाला है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आपने देखा है कि यूपीएससी की का भी एग्जामिनेशन होने वाला है, कई पीसीएस वगैरह के भी एग्जामिनेशन ओवर द हेड है। क्योंकि अगर आपने यूपीएससी की तैयारी में अगर कर लिया एग्जॉस्टिव तरीके से, तो कुछ भी अगर पूछा जाता है किसी भी एग्जामिनेशन में तो भी आप उसको कवर अप कर पाएँगे। सो PAWAN10 का कोड यूज करें and just join it sirs and ma'ams, right, PAWAN10 का कोड यूज करके।
Unacademy का Subscription ले लेंगे आपके पास तो बैचेस के अलावा मेरी तरफ से आपको मिलता है गवर्नेंस एंड आईआर भी मिलेगा आपको देखने के लिए। इसके साथ साथ बैचेस के अलावा जिसको आप देख, जो जीएस पेपर टू का पार्ट है, ठीक है, मेरे बैचेस के बारे में आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर मैं क्या है कि आपका जो फीस वगैरह स्ट्रक्चर है ये वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर का आपको दिख रहा है, वन ईयर, टू ईयर और ये थ्री ईयर का, ठीक है ना। इस पे अभी PAWAN10 का कोड अप्लाई करें, you will get ten percent off discount, ठीक है। ये जो डिस्काउंट अभी है टेन परसेंट का, लेकिन अभी ये घट करके कितना होने वाला है, फाइव परसेंट होने वाला है। कि इससे पहले कि फीस बढ़ जाए आपको क्या करना है कि आपको सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। सो यहाँ आप देखेंगे डिस्काउंट के बाद आपकी फीस ये हो जाएगी। जैसे फर्स्ट से कि थ्री ईयर का नाइन्टी थाउजेंड का जीएस का कोर्स है तो टेन परसेंट डिस्काउंट कर दिया एटी वन थाउजेंड का हो जाएगा। सेवेंटी टू थाउजेंड का आप टू ईयर्स का कोर्स है तो sixty four thousand eight hundred का हो जाएगा, और जो वन ईयर का है फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ये आपके डिस्काउंट के बाद forty four thousand five hundred fifty का हो जाएगा। लेकिन यही अगर डिस्काउंट फाइव परसेंट ही रह गया तो आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे इन सारे कॉस्ट के लिए, ठीक है। चलिए अब ये देखते हैं क्या है कि मैं तो कहूंगा कि आपने जितने भी लोग जीएस प्लस ऑप्शनल ये दोनों सब्जेक्ट्स लें, जीएस प्लस ऑप्शनल लें, तो आप देखें वन ईयर, टू ईयर और ये थ्री ईयर का आपके पास कोर्स फी दिख रहा है। वन ईयर का आपके पास सत्तर हजार एक सौ तीन रुपए का है, दो साल का आपका निन्यानवे छह सौ अस्सी रुपए का, तीन साल का एक लाख इक्कीस हजार रुपए का है। इन सबों के ऊपर में आपके पास you will get ten percent off discount, इन सभी के ऊपर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। लेकिन यही आप इस मंथ के एंड के बाद अगर लेते हैं तो आपको फाइव परसेंट ही डिस्काउंट मिलेगा और आने वाले समय में ये आपका जीरो परसेंट भी हो सकता है। So don't wait for anything, आपका एग्जामिनेशन होना ही होना है उनतीस जून को। जैसे ये दस फरवरी को नोटिफिकेशन आना था, लेकिन आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो आ, एक सुप्रीम कोर्ट में एक मामला गया था जो कि दो हज़ार बीस में जिन लोगों ने कोविड नाइनटीन की वजह से अपना पेपर नहीं दिया था और उनके लास्ट अटेम्प्ट थे, उन सभी को एक अटेम्प्ट और देने की बात की गई है। अटेम्प्ट में कोई बढ़ा इजाफा नहीं हुआ, बस एक विशेष व्यवस्था की गई, स्पेशल अरेंजमेंट किया गया उन सारे कैंडिडेट्स के लिए जो पिछली बार पेपर दे नहीं पाए कोविड नाइनटीन की वजह से और जो है जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था। तो सभी के लिए नहीं है, ये उन्हीं लोगों के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था। तो यही बातें इसी के लिए लेकर के नोटिफिकेशन में फिर इंप्रूवमेंट होना है और इंप्रूवमेंट होने के बाद ये फिर से आपके पास ये आएगा। तो इसमें एक दो दिन जो भी लग रहा है किसी भी दिन ये अब आपके पास आ ही जाएगा, ठीक है सर एंड मैम्स। तो चलिए मिलते हैं फिर। अभी हम लोग आज थोड़ा सा गला थोड़ा साथ नहीं दे रहा है, इसलिए आज थोड़ा मैं कोई क्लासेस नहीं ले रहा हूँ क्योंकि थोड़ा बोलने में थोड़ा परेशानी सा हो रहा है कल रात से ही, तो थोड़ा मेलो डाउन भी इसीलिए है। इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग थोड़ा सा मेरे एनर्जी को कम मत आंकिएगा, बस आज थोड़ा सा एनर्जी थोड़ा सा बस इस तनाव की वजह से थोड़ा सा कम है क्योंकि जो थ्रोट पे आ चुका है, ठीक है। तो चलिए कॉम्बैट भी आपका ट्वेंटी एट फरवरी का, जिस यूज this पवन ठीक है सर एंड मैम्स। सो जिन लोगों ने अभी तक इससे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लीजिएगा पवन पॉलिटी गुरु के चैनल को, ठीक है। चलिए सर एंड मैम्स मिलते हैं फिर शाम में आज सात बजे। आज कोई क्लासेस नहीं लूंगा, ये रियली आज लिटरली बहुत पेन हो रहा है रात से ही, इसलिए मैं थोड़ा सा कल से थोड़ा देखा होगा आपने थोड़ा सा मेरा आवाज में थोड़ी सी वो खनक नहीं है और वो थोड़ा सा कहने का एहसास नहीं आ पा रहा है जो कि रहता है मेरे साथ, but still I try my level best कि आपके लिए जो भी हो सकता है उतना बेस्ट कंटेंट आपको प्रोवाइड कर दूं। थोड़ी देर में आपके पास ये पीडीएफ आपको अपडेट हो जाएगा आपके अपने चैनल पे, तो आप इसको प्लीज टेलीग्राम ग्रुप पे ले लीजिएगा, पॉलिटी ग्रुप पे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है sir and ma'ams. So bye bye, take care everyone, lots of love and blessings, enjoy your day.